नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Realme Naso 20 Pro vs Realme 8i का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो, Naso 20 Pro में 6.39 इंच जबकी Realme 8i में 6.46 इंच की लेंथ मिलती है विद्ध की बात करें तो, Naso 20 Pro में 2.97 इंच जबकी Realme 8i में 2.97 इंच की विद्ध मिलती है जो की सेम जैसी ही है बात करें थिकनेस की तो, Naso 20 Pro में 0.37 इंच जबकी Realme 8i में 0.33 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो नाजो 20 Pro में 191 ग्राम्स जबकि Realme 8i में 194 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो की सेम जैसा ही है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनु फोन में सेम ही इपस LCD की डिस्प्ले मिलती है डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनु फोन में सेम ही नाजो 20 Pro में 20 रेशियो 9 जबकि Realme 8i में 20.1 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करे तो, नाजो 20 Pro में 6.5 इंचर्स जबकी Realme 8i में 6.6 इंचर्स मिलती है डिस्प्ले रेसलूशन, नाजो 20 Pro में 1080 x 2400 और, Realme 8i में 1080 x 2412 मिलता है Screen to Body Ratio, नाजो 20 Pro में 83.36 प्रतिशत जबकी Realme 8i में 84.88 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो, नाजो 20 Pro में 405 प्रतिश जबकी Realme 8i में 400 प्रतिश प्रतिश मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जोकी मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की वाइड अंगल कैमरा, माक्रो कैमरा और आखिर में डेप्ट कैमरा देखने को मिलता है और Realme 8i की बात करें तो इसमें 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की वाइड अंगल प्राइमरी कैमरा, माक्रो कैमरा और आखिर में डेप्ट कैमरा देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो दोनों फोन में 9 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते है अब बात करें फ्रंट कैमरा यानि की सेलफी कैमरा की तो दोनों फोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की साथ डिफरेंट फीचर्स मिलते है अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले बात करें CPU की तो दोनों phone में same ही 12 nm है GPU की बात करें तो Naso 20 Pro में Mali G76 MC4 जबकि Realme 8i में Mali G57 MC2 मिलता है चिप सेट की बात करें तो Naso 20 Pro में Mediatek Helio G95 और Realme 8i में Mediatek Helio G96 मिलता है बात करें RAM की तो Naso 20 Pro में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 6 GB, 8 GB की RAM मिलती है जबकि Realme 8i में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 4 GB, 6 GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते है वो दोनों फोन में same ही दो variant देखने को मिलता है और दोनों फोन में same ही 64 GB, 128 GB की storage मिलती है expandable memory दोनों फोन में up to 256 GB है operating system की बात करें तो नाजो 20 Pro में Android V10, Q जबकि Realme 8i में Android V11 देखने को मिलती है बाटरी नाजो 20 Pro में 4500 mAh जबकि Realme 8i में 5000 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं colors की बात करें तो दोनों फोन में same ही दो colors option देखने को मिलते है सब information देखने के बाद बात करें प्राइस की तो नाजो 20 Pro में दो variant देखने को मिलते है जो की 6 GB RAM 64 GB storage के साथ 14,999 रूपीज 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 16,999 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें Realme 8i की तो उसमें 2 variant देखने को मिलते है जो की 4 GB RAM 64 GB storage के साथ 13,999 रूपीज 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 15,999 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं प्रांजन कौन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो Realme Nazo 20 Pro में 4 फायदे और 2 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Realme 8i की तो उसमें 3 फायदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है फायनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम भी है में कैमरा में Realme 8i आगे है फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मेंस में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते है पहले कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें OnePlus Nord से 5G है जो की 27,999 रुपे में मिलता है दूसरा Realme 7 Pro है जो की 17,599 रुपे में मिलता है तीसरा Realme Nazo 20 Pro है जो की 14,999 रुपे में मिलता है और लास्ट कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy F41 है जो की 15,499 रुपीज में मिलता है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना